किसी न किसी रूप में असली चीज ना भी मिले तो कम से कम जो आसपास होता है, इसके जो फायदे होते हैं, अगर व्यक्ति चेतना के एक विशेष स्तर तक पहुँच जाए तो दुनिया में ऐसा कोई नहीं है जिसको यह नहीं चाहिए होता है। ऐसा कोई नहीं होता, हर कोई ये चाहता है। पर बात यह है कि कोई भी उस रास्ते पर चलना नहीं चाहता, कोई भी वो नहीं करना चाहता जो किया जाना जरूरी है, पर वो वहाँ होना चाहते हैं। जब मैं कहता हूँ आपको इस रास्ते पर चलना होगा, क्या ये बहुत दूर है, क्या ये इतना कठिन है कि आप वहाँ बहुत कठिनाई से पहुँच पाएँगे? नहीं, जो चीज़ भीतर ही है तो रास्ता कहाँ से आया? ये ठीक यही है।
But to turn you around, there is a method, there is a process.
पर आपको इधर मोड़ने के लिए एक तरीका है, एक प्रक्रिया है। जो चीज़ आपके खिलाफ काम कर रही है, असल में ये वही चीजें हैं जो आपकी खुशहाली के लिए काम करती हैं। आपका खुद का मन, आपका खुद का शरीर, यही आपके खिलाफ हो जाते हैं जब आप इनके परे का कुछ सोचते हैं। भीतर से ही आपके खिलाफ हो जाते हैं कितने ही तरीकों से। तो क्या ये मुश्किल है, क्या ये आसान है? बात वो नहीं है, बात बस प्राथमिकता की है कि ये महत्वपूर्ण कितना है। अगर आप ऐसे हो जाएँ कि इसे जाने बिना मैं जी नहीं सकता, अगर ये इतना महत्वपूर्ण हो जाए तब ये कठिन नहीं है, ये बहुत नजदीक है। क्योंकि लोग ऑन और ऑफ, ऑन और ऑफ, ऑन और ऑफ होते रहते हैं, इसलिए ये बहुत लंबा रास्ता लगता है। ये हर चीज़ पर लागू होता है। आ, मान लीजिए आपको कुछ पकाना है, मान लीजिए आपको एक केक पकाना है, आपको कुछ चावल पकाना है। आप गैस को ऑन करते हैं, फिर ऑफ कर देते हैं, चालू करते हैं, फिर से बंद कर देते हैं। ये एक लंबी प्रक्रिया होगी और जाहिर है खाना नहीं हो पाएगा। तो ये है कहानी ज्यादातर आध्यात्मिक साधकों की। वो ऑन और ऑफ, ऑन और ऑफ, ऑन और ऑफ होते रहते हैं। और क्या इसका मतलब है कि मुझे सिर्फ यहीं रहना चाहिए या वहाँ? बात वो नहीं है, प्राथमिकता नहीं बदलनी चाहिए। अगर प्राथमिकता सेट है तो धीरे-धीरे आपके भीतर हर चीज अपने आप को इस दिशा में व्यवस्थित कर लेगी, क्योंकि प्राथमिकता बदलती रहती है। तो ये जीवन जान ही नहीं पाता कि जाना किधर है, ये बस कंफ्यूज रहता है। अगर हर दो मिनट में आप जीपीएस पर डेस्टिनेशन बदलते रहेंगे तो निश्चित है उसे पता नहीं होगा कि कहाँ जाना है, है ना? तो यही ज्यादातर लोगों के साथ हो रहा है। इसीलिए आध्यात्मिक रास्ता इतना कठिन, लंबा, असंभव, हासिल न कर पाने योग्य लगता है। ये सब इसलिए क्योंकि लोग हर समय अपनी प्राथमिकताएँ बदलते रहते हैं।